कौशाम्बी जनपद की तीन विधानसभा क्षेत्र में मंझनपुर विधानसभा सीट उत्तर प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य का गृह जनपद भी है। वैसे ये क्षेत्र बहुजन समाज पार्टी का गढ़ है, लेकिन इस सीट पर 2017 में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की। 2017 में मोदी लहर में ज़िले की तीनों विधानसभा सीटों पर बीजेपी प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की, लेकिन 2022 में अब तीनों सीटों पर दोबारा जीत दर्ज करने की बीजेपी के सामने बड़ी चुनौती भी है, क्योंकि अब सीट पर फिर से बहुजन समाज पार्टी का परचम लहराने की उम्मीद है। मंझनपुर विधानसभा सीट पर चुनाव जीतना बीजेपी के लिए एक बड़ी चुनौती रही है। भारतीय जनसंघ पार्टी ने इस सीट पर उन्नीस सौ सड़सठ में जीत दर्ज की थी। पार्टी के नाथुराम शिक्षक यहाँ से विधायक चुने गए। वहीं उन्नीस सौ इक्यानवे में इस सीट पर जनता दल के प्रत्याशी भगवान प्रसाद जीत दर्ज की थी। उन्नीस सौ तिरानवे में इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी का कब्जा हो गया। पार्टी प्रत्याशी आर के चौधरी ने इस सीट पर जीत दर्ज की थी। उन्नीस सौ छियानवे में बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन के तहत इस सीट पर जीत दर्ज हुई। 2002 में फिर बहुजन समाज पार्टी ही इस सीट पर रिकॉर्ड मतों से कब्जा कर लिया। इस बार बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी इंद्रजीत सरोज ने जीत दर्ज की। उन्होंने समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी शिव मोहन चौधरी को हराया। 2007 के चुनाव में भी इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी के इंद्रजीत सरोज ने समाजवादी पार्टी के सुरेश पासी को हराया। 2012 में इस सीट से फिर इंद्रजीत सरोज चुनाव जीते। इस बार उन्होंने समाजवादी पार्टी के शिव मोहन चौधरी को हराया। इस चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी को इक्यानवे हजार वोट मिले, जबकि समाजवादी पार्टी के शिव मोहन को छियासी हजार आठ सौ मत मिले। 2017 में इस सीट पर पहली बार कमल खिला। अब तक के चुनावी इतिहास में बीजेपी की इस सीट पर यह पहली जीत है। इस सीट पर भारतीय जनता पार्टी के लाल बहादुर चौधरी ने जीत दर्ज की। चुनाव में लाल बहादुर को बयानबे हजार आठ सौ अठारह वोट मिले, जबकि बहुजन समाज पार्टी के इंद्रजीत सरोज को अट्ठासी हजार छह सौ अंठावन वोट मिले। इस सीट पर 4261 वोटों से बीजेपी प्रत्याशी की जीत हुई। हालाँकि इंद्रजीत सरोज इस सीट से लगातार चार बार विधायक रहे हैं। इंद्रजीत सरोज बहुजन समाज पार्टी की इस सीट से चार बार विधायक बनने के दौरान दो बार सरकार में मंत्री भी बने। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे से इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी को जीत दिलाई। फिर 2012 तक उनके सामने कोई भी दल टिक नहीं सका। इस विधानसभा क्षेत्र में अनुसूचित जाति और जनजाति मतदाताओं की संख्या ज्यादा है। वहीं पिछड़ी और मुस्लिम समाज के मतदाता निर्णायक भूमिका निभाते हैं। पिछले 20 सालों से इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी का कब्जा है। मंझनपुर विधानसभा में सबसे अधिक मतदाता पासी बिरादरी के हैं। वहीं दूसरे नंबर पर धोबी, दलित और निषाद वर्ग के मतदाता है।